नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में जो मैं आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर लेकर आया हूं। दोस्तों ये वीडियो जो है बहुत ही खास होगा आप सभी के लिए, क्योंकि इस वीडियो में बात होगी महाराष्ट्र के एग्ज़ाम को लेकर, यानी कि महाराष्ट्र के कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो कि अब स्टार्ट हो गए हैं, उसके एप्लीकेशन फॉर्म जो कि आपका एमबीए के भी लिए, एमबीए के लिए, एमसीए के लिए और एलएलबी के लॉ कोर्सेज इंटीग्रेटेड जो हैं, इन सब के फॉर्म जो है वो पहले ही निकल चुके थे। अब आज जो एक नया अपडेट आया है वो ये आया है कि आपका जो बीएड यानी कि bachelor of education integrated course है, यानी कि आपका जो बैचलर ऑफ एजुकेशन और साथ में बीए यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स, इनका जो इंटीग्रेटेड कोर्स है यानी बीए बीएड और बीएससी बीएड, इनका इंटीग्रेटेड कोर्स यानी कि दो कोर्सेज हैं, इनके लिए एडमिशन फॉर्म्स जो हैं, एप्लीकेशन फॉर्म्स जो हैं वो आज सुबह से निकल चुके हैं, जो कि ये चार साल का कोर्स रहेगा। इस कोर्स के बारे में एक एक चीज़ आपको मैं बताऊंगा कि भाई ये बीएड का जो कोर्स है वो होता क्या है। अगर किसी के स्टूडेंट को नहीं पता कि bachelor of education, bachelor of arts और बैचलर ऑफ साइंस ये, ये कोर्सेज होते क्या हैं। और इस बार जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने यानी कि गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र जो है वो अपना कॉमन एंट्रेंस टेस्ट करवाती है अलग अलग कोर्सेज के एडमिशन के लिए। तो ये जो है ये आपके बैचलर कोर्स के लिए एडमिशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आज ही रिलीज़ करा गया है ऑफिशियली वेबसाइट की तरफ से, जो कि इनकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको विंडो पे दिख रही होगी, ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर जो है एक नोटिस आया है, वो नोटिस ये नोटिस है, इस नोटिस में साफ बताया गया है कि आपके सीईटी एग्जामिनेशन जो है बीए बीएड और या फिर बीएससी बीएड, इनमें से आप किसी भी एक कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं मुंबई के किसी भी कॉलेज और यूनिवर्सिटी के अंदर जो कि गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के अंडर आती है, उन कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में आप जो है एडमिशन ले सक ले सकते हैं इन कोर्सेज़ के अंदर, जिसके एप्लीकेशन फॉर्म आज सुबह से लेकर चौदह मार्च तक जो है फॉर्म फिलिंग चालू रहेगा। तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला था। एक तो इनका इंपॉर्टेंट नोटिस यही है कि एप्लीकेशन फॉर्म को लेकर जो, जो एग्ज़ाम जो है आपका दो अप्रैल को होने वाला है उस इसी कोर्सेज के लिए। अब देखिए ये एग्ज़ाम जो है ऐसा नहीं है कि महाराष्ट्र का स्टूडेंट दे सकता है इस एग्ज़ाम को, जो है अगर आप किसी दूसरे स्टेट से हैं तो भी आप इस एग्ज़ाम को आसानी से फॉर्म भर सकते हैं और दे सकते हैं। बस उसके लिए आपको अपनी eligibility, क्वालिफिकेशन, जो जो चीज़ें मांगी गई हैं वो चीज़ें फुलफिल करनी होंगी, कास्ट की कैटेगरी और वो सब कुछ अगर आप फॉलो करते हैं, वो सब चीज़ों में अगर आप आते हैं तो आप इस, आप भी इस एग्ज़ाम का फॉर्म भर सकते हैं। फ़र्क ये है कि ये देखिए ये कॉलेजेस जो है वो महाराष्ट्र के हैं, इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटीज़, बट ये जो इनके एग्ज़ाम्स होंगे वो पूरे कंट्री यानी पूरे कंट्री इंडिया के अंदर अलग अलग स्टेट में कुछ स्पेसिफिक स्टेट हैं उनके अंदर सेंटर्स होंगे, वहाँ पे आपके इस एग्ज़ाम को लिया जाएगा।
यही सेम बात नोटिस जो है आपकी मराठी भाषा में भी लिखी हुई है, जो कि मराठी लोग हैं वो आसानी से इस नोटिस को पढ़ के जो है समझ सकते हैं कि अगर उन्हें इंग्लिश में ना समझ आए तो वो इसको भी पढ़ के समझ सकते हैं। ये तो रही बात एप्लीकेशन के नोटिस की बात कि भाई कब से कब तक फॉर्म फिल होने वाले हैं। लेकिन अब मेन बात अब यहाँ पे आती है आपकी syllabus को लेके। एग्ज़ाम तो आपको पता लग गया, अब syllabus जो है इसका वो उसके लिए नोटिस, उसके लिए भी नोटिस ये है कि syllabus एंड मार्किंग स्कीम जो है इस, इस एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए क्या रहेगा। तो पहले आपको बता दूं, इस एग्ज़ाम के अंदर तीन सेक्शन आपके आएंगे, general, general knowledge, mental ability और टीचिंग एप्टीट्यूड। ये तीन जो आपके सेक्शन रहेंगे। क्वेश्चंस की बात करूं तो जनरल नॉलेज के 40 क्वेश्चंस, मेंटल एबिलिटी के 30 क्वेश्चंस, टीचिंग एप्टीट्यूड के 30 क्वेश्चंस, यानी कि 100 क्वेश्चंस आएंगे आपके। हर क्वेश्चन जो है एक एक मार्क्स का होगा, यानी कि आप समझ सकते हैं 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स, ये आपका एग्ज़ाम का जो है पैटर्न रहेगा। अब मैं बताऊं आपको अगर syllabus की, तो आपके जनरल नॉलेज के 40 मार्क्स के क्वेश्चन के अंदर बेसिक जनरल नॉलेज टॉपिक आएगा, उसके अंदर सब टॉपिक्स जैसा कि आप देख रहे हैं ये, ये सारे सब टॉपिक्स रहेंगे। इसी तरीके से आपका science and technology, history up to SSC level, history आपको एसएससी लेवल तक की पढ़नी है। इन्होंने ये भी साथ में बताया टॉपिक के साथ साथ कि आपको उस किस लेवल तक पढ़ना है। सपोज मान लीजिए जनरल नॉलेज तो बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं उसके अंदर, लेकिन उसके अंदर आपको बेसिक जनरल नॉलेज जाननी है, जैसे कि books and authors, awards and honours, important national days, persons in news, important current events, ये सब आपको एक साथ साथ टॉपिक के ये भी बताया गया कि वो कितने लेवल तक पढ़नी चाहिए आपको। मतलब कि आप जो है ज़्यादा टफ लेवल का ना पढ़ें, उसे एसएससी लेवल तक का ही पढ़ें, क्योंकि उससे ऊपर आपसे जो है नहीं पूछा जाएगा। सेम दूसरे सेक्शन की बात करूँ तो मेंटल एबिलिटी में आपका this section aim to जज the reasoning power and accuracy in thinking. This section will cover the areas like reasoning ability, statements and conclusions, letter and number series, analogy, odd man out, numerical ability, logical problems, coding decoding. ये आपका जो है सेक्शन 2 जो 30 मार्क्स का आएगा उसमें आपका ये टॉपिक्स आएगा। साथ में सेक्शन 3 के अंदर भी इसी तरीके से लिखा हुआ है आपके टॉपिक्स जैसे कि attitude towards education, student and teaching professions, leadership qualities, emotional and social adjustment, intrapersonal relations and intrapersonal skills, general awareness and inter interest in teaching. ये आपको टॉपिक्स पढ़ने हैं। अब देखिए मैं आपको यहाँ पर कुछ इसका रिजल्ट किस बेस पे बनेगा वो आपको बता दूं। इस एग्जाम का जो रिजल्ट होगा, syllabus आपको बता दिया है, रिजल्ट जो इसमें ये होगा, the questions will be objective multiple choice questions with 4 options. मतलब कि ये को, ये जो एग्ज़ाम होगा इसमें आपको हर क्वेश्चन में 4 ऑप्शंस मिलेंगे, जो कि आपके अलग-अलग मल्टीपल चॉइसेस होंगे, उनमें से एक आंसर आपका करेक्ट होगा। There is no negative marking, मतलब यहाँ पे अगर आपने कोई आंसर गलत करा है तो उसके लिए आपका कोई मार्क्स जो है वो कट नहीं किया जाएगा। उस पर आपको जैसे कि सपोज और एग्जाम्स में होता है कि आपके चार क्वेश्चंस के आंसर सही गए और पांचवें क्वेश्चन अगर आपने उसका आंसर गलत दिया है तो उस जो आपके करेक्ट वाले आंसर्स होते हैं उसमें से जो है, अ, कुछ पार्ट जो है वो आपका मार्क्स का जो है वो हटा लिया जाता है, मतलब काट दिया जाता है। सपोज वन थर्ड होता है, कहीं कहीं वन फोर्थ होता है, इस तरीके से हटा लिया जाता है। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होगा। यहाँ पे अगर आप कोई क्वेश्चन का आंसर गलत देते हैं तो इसमें आपका मार्क्स जो है नहीं कटने वाला है। टाइम जो आपको मिलेगा वन आवर थर्टी मिनट्स, यानी कि नाइन्टी मिनट्स आपको यहाँ पे इस एग्जाम को देने के लिए मिलेंगे। The questions will be English in and Marathi. Mode of examination online. ये आपका सी बी टी मोड में एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड मोड में एग्जाम होगा और ये इंग्लिश और मराठी दोनों लैंग्वेज में आएगा। तो ये तो आपको syllabus और पैटर्न का मैंने बता दिया। अब मेन बात ये है, इनका Information Brochure है इसी एग्जाम को लेकर, जिसके अंदर आपका syllabus, marking scheme, eligibility, qualification details, caste certificate में क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलने वाला है, यहाँ पे क्या एग्जामिनेशन की एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी, सारा कुछ जो है यहाँ पे एक, इसी एक वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। Information Brochure जो है ऑनलाइन सी ई टी, जो कि आपका first year of four year integrated degree course in education leading to B A, B A B Ed, B S C B Ed के एग्ज़ाम के लिए महाराष्ट्र कॉलेज के लिए ये नोटिस है। आप इस बात को ध्यान रखिएगा। मैं ये स्टेट लेवल पे आपको बता रहा हूँ एग्ज़ाम, ये आपका जो है महाराष्ट्र के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के लिए ही सिर्फ होने वाला है। हालांकि इसको कोई भी एक कैंडिडेट दे सकता है, वो भले ही किसी भी स्टेट से हो, वो दे सकता है। अब देखिए ये इंडेक्स है जिसको मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, index and activities and schedule dates for M A H, B A, B S C, B Ed. इसके लिए क्या इंडेक्सेस मतलब क्या क्या एक्टिविटीज़ होंगे वो सारा यहाँ पे बताया जाएगा। नोटिफिकेशन जैसा कि आपको पता है आज ही, आज ही सुबह आया है, जिसको लेकर इस एग्जाम से रिलेटेड सारी बात इस नोटिस में बताई गई है। नेक्स्ट आपको बताऊंगा eligibility, कौन इस एग्जाम को दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है, एग्जाम की फ़ीस क्या होगी, सारा कुछ जैसा मैंने आपको भी बताया था, एडमिट कार्ड से रिलेटेड सारी डिटेल। और स्क्राइब, स्क्राइब आप जानते होंगे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को एक स्क्राइब फैसिलिटी मिलती है, तो वो किसको मिलेगी और किसको नहीं मिलेगी वो भी सारा कुछ इसी एक ही वीडियो में आपके साथ डिस्कस होगा। last date आप जो है चौदह मार्च तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। दो अप्रैल को आपका एग्ज़ाम होगा। रिजल्ट जो है डिक्लेयर कब करेंगे वो आपको वेबसाइट पे बाद में बताया जाएगा। अभी इसके बारे में कोई नोटिस या कोई भी इंफॉर्मेशन आपको अभी नहीं दी गई है।
ये इंट्रोडक्शन है प्रोग्राम के बारे में, अगर आपको नहीं पता भाई ये कौन सा कोर्स होता है, किससे रिलेटेड होता है, तो वो आपको बताया गया। बीएड यानी कि बैचलर ऑफ एजुकेशन, बीएससी यानी बैचलर ऑफ साइंस और बीए यानी कि आपका बैचलर ऑफ आर्ट्स। ये किसी भी सब्जेक्ट में हो सक-, हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि एक स्पेसिफिक वो आपको ऑप्शंस में दिए जाएंगे उसके हिसाब से आप इनको चूज़ करेंगे। ये एक इंटीग्रेटेड कोर्स है, इस बात का याद रखिएगा। इसमें दो कोर्स कंबाइंड है जो आपको अलग-अलग दो-दो तीन-तीन साल लगते हैं एक ही कोर्स को करने में। यहाँ पे आपको दो कोर्स एक साथ कराए जा रहे हैं चार साल के अंदर। देखिए eligibility यहाँ पे बोला गया है कि आपके जो है पचास परसेंट मार्क्स कम से कम होने चाहिए अपने क्लास ट्वेल्थ के मा-, के अंदर, या फिर, या फिर आपके फोर्टी फाइव मार्क्स होने चाहिए क्लास ट्वेल्थ के अंदर अगर आप किसी Reservation कैटेगरी से आते हैं, जैसा कि इन्होंने अपनी Reservation कैटेगरी बताई है वो वाली। एक बात और है, सिर्फ महाराष्ट्र स्टे-, स्टेट के कैंडिडेट को जो है Reservation में जो है ये छूट मिलेगी। मतलब कि कोई कैंडिडेट अगर दिल्ली से है या फिर राजस्थान या फिर किसी दूसरे स्टेट से है और अगर वो फोर्टी फाइव परसेंट अपने ट्वेल्थ में लाया है और वो इस एग्ज़ाम को देना चाह रहा है, तो आसान भाषा में यह है कि आप उस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते। आप उस एग्ज़ाम को, इस एग्ज़ाम को तभी दे सकते हैं, अ, जब आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होंगे अगर आप किसी दूसरे स्टेट से हैं तो। और अगर आप महाराष्ट्र स्टेट में रहते हैं या महाराष्ट्र के रेजिडेंट्स हैं तो आप जो है फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं इस एग्ज़ाम के लिए, बट आपका Reservation कैटेगरी में होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके आए हैं ट्वेल्थ क्लास के अंदर और आप जो है महाराष्ट्र स्टेट में रहने वाले हैं और आप किसी जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं, आपको किसी Reservation कैटेगरी से होना होगा। देखिए जो मैंने आपको भी डिटेल बताई उसी चीज़ को इन्होंने जो है थोड़ा स्प्लिट करके बताया हुआ है थोड़ा डिटेल में, वही सेम बात कि कौन जो है उसको कितने मार्क्स जो है लाने पड़ेंगे। एक बात और देखिए, बीएससी कौन, बीएससी बैचलर ऑफ साइंस यानी कि साइंस वाले स्टूडेंट, बीए यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स यानी आर्ट्स, आर्ट्स वाले स्टूडेंट इसको देने वाले हैं। अगर candidate should be in be Indian, वो देखिए यहाँ पे सिंपल सा बताया गया है कि इंडियन स्टूडेंट होना चाहिए, वो इंडिया नेशन से होना चाहिए वो स्टूडेंट जो इस एग्ज़ाम को देने वाला है। आपको ये रिक्वायरमेंट फुलफिल करनी है। जैसे कि साइंस का स्टूडेंट है तो उसके पास जो है mathematics, life science like botany, zoology, chemistry, physics, मतलब मैथमेटिक्स और उसके साथ कोई एक दूसरा, यानी कि या तो, अ, साइंस वाला स्टूडेंट है तो उसके पास केमिस्ट्री या फिर बोटेनी या फिर फिजिक्स या जूलॉजी में से कोई एक सब्जेक्ट होना चाहिए उसको इस एग्ज़ाम को देने के लिए। आर्ट्स वाले के लिए भी इसी तरीके से बताया गया है, उसको एक सोशल साइंस और सोशल साइंस होना चाहिए उसका इनमें से किसी भी एक सब्जेक्ट के साथ, तो वो इस एग्ज़ाम को दे सकता है।
अब देखिए जो कैंडिडेट महाराष्ट्र से होंगे, the candidate who have completed his, जिन्होंने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट करा है महाराष्ट्र स्टेट से, तो उनके लिए इंस्ट्रक्शन ये है फ्रॉम द किसी भी किसी भी बोर्ड से कराओ आउटसाइड और फ्रॉम द बोर्ड और equivalent union by state government which is in Maharashtra. And देखिए यहाँ पे पांच तरह के कैंडिडेट को बनाया गया है। यहाँ पे कैंडिडेट जो है महाराष्ट्र के कैंडिडेट को पांच तरीकों से बांटा गया है। एक बात समझिए, यहाँ पे टोटली अगर मैं आपको बताऊं तो छः तरीके के कैटेगरी के, सॉरी छः से सात तरीके के कैटेगरी के जो है यहाँ पे कैंडिडेट होंगे। कैसे, एक तो वो होंगे जो महाराष्ट्र स्टेट से हैं, उसके अंदर आपको पांच कैटेगरी में बांट दिया, type A B C D E, और एक जो है आपको बांट दिया छठा जो है वो आपको बांट दिया महाराष्ट्र के अलावा किसी स्टेट से कोई कैंडिडेट है तो। सातवां अगर कोई जम्मू एंड कश्मीर से है तो उसको अलग कैटेगरी में बांटा गया है। जम्मू एंड कश्मीर में भी एक मिंगरेंट करके जो है कैटेगरी के जो, जो भी कैंडिडेट है उनको अलग बांटा गया है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं स्प्लिट जो है इस तरीके से बांटा गया है। अप्लाई करने से पहले ये बात आपको जानना जरूरी है क्योंकि ये डिटेल्स आप डालेंगे फॉर्म के अंदर। मैं आपको पांचों टाइप बताऊं तो टाइप ए में वो कैंडिडेट आते हैं candidate who is domicile of Maharashtra और बोर्न इन महाराष्ट्र, जो कि जन्मे ही महाराष्ट्र में। ऐसे भी कैंडिडेट है जो कि अभी रहते महाराष्ट्र में लेकिन उनका जन्म महाराष्ट्र में नहीं हुआ, तो ऐसे में वो टाइप ए में नहीं आएंगे। टाइप ए में वही आएंगे जिनका जन्म जो है महाराष्ट्र में हुआ है, वो टाइप ए में आएंगे। टाइप बी में वो आएंगे द फादर और mother of the candidate is domiciled in the state of Maharashtra, या फिर ऐसे कैंडिडेट जिनके माँ या पापा में से किसी एक का जन्म जो है महाराष्ट्र में हुआ है, वो टाइप बी में आएंगे। The father और mother of the candidate is an employee of the government of India और government of India undertaking who is posted and reported to duty in Maharashtra state before the last date of submitting the application form for C A P. देखिए सी ए पी जो है एक एप्लीकेशन फॉर्म होता है, उसके बारे में डिटेल आप जाके देख सकते हैं। वो अगर कि आपका आपने भरा हुआ होगा और अगर आपके फादर या मदर में से कोई भी एक जना जो है वो अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर अगर कोई भी कर्मचारी होगा, किसी भी तरीके का कोई भी काम करता होगा या कर रहे होंगे, तो उनके लिए जानना ज़रूरी है इस पोस्टेड या उनकी और उनकी पोस्ट जो है वो महाराष्ट्र में हो गई। सपोज सपोज मानिए आप जो है दूसरे स्टेट में रहते थे पहले और अब जो है आपके मदर या फादर का किसी की जॉब का जो है वो गवर्नमेंट ऑफ जॉब की वजह से ट्रांसफ़र हुआ महाराष्ट्र के अंदर, आप महाराष्ट्र के अंदर रहने लग गए, तो आप जो है टाइप सी में आएंगे महाराष्ट्र कैंडिडेट में। टाइप डी मतलब द फादर और mother of the candidate is an employ of the government of Maharashtra और गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र अंडरटेकिंग। अब देखिए टाइप डी वो है कि, किसी कैंडिडेट के माता या पिता कोई भी अगर कोई भी एक जना जो है अगर अगर दोनों करते हैं तो अच्छी बात है, कोई एक जना भी अगर कर रहा है किसी कैंडिडेट का आ, किसी कैंडिडेट का फादर या मदर में से कोई भी एक जना अगर गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र का एम्प्लॉय है, मतलब कि महाराष्ट्र के गवर्नमेंट के अंडर कोई भी काम करता है वो, तो वो टाइप डी में आएगा, वो कैंडिडेट टाइप डी में आएगा। टाइप ई में कौन से आएंगे? The candidate having H S C examination और equivalent examination from a recognized institute from a disputed Maharashtra Karnataka board border area and whose mother tongue is Marathi. देखिए टाइप ई में वो कैंडिडेट आएंगे जिन्होंने अपना एच एस सी यानी कि ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम जो है पास कर लिया है या कर रहे हैं अभी, from a disputed Maharashtra Karnataka border area. Maharashtra और कर्नाटका के बीच में जो बॉर्डर लगता है उस एरिया से, उस एरिया से अगर कोई कैंडिडेट जो है अपना क्लास ट्वेल्थ का पास कर रहे हैं, कर चुके हैं तो, और उनकी मातृभाषा जो है वो मराठी है, तो वो टाइप ई में आएंगे। इस तरीके से पांच तरीके की कैटेगरी में महाराष्ट्र कैंडिडेट को बांटा गया है। बाकी तो आप छठा कैटेगरी समझ ही गए जो कि महाराष्ट्र के बाहर के कैंडिडेट हैं। देखिए ये यहाँ पे बात हुई है Jammu and Kashmir migrant migrant candidate, उनके बारे में बात हुई है, तो इसको भी आप अच्छे से देख लेना। मेन जो आपके लिए महाराष्ट्र और उसके बाहर के स्टेट वालों के लिए डिटेल थी जो आपको बताना जरूरी है एग्जाम से रिलेटेड। देखिए अब एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ तो आपको एट हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे अगर आप जो है ओपन कैटेगरी से हैं, और वो और अगर महाराष्ट्र से ओपन कैटेगरी में हैं, और अगर आप आउटसाइड महाराष्ट्र हैं तो all India candidate belonging to all categories. देखिए जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है और फॉर्म्स के अंदर भी कि आप अगर महाराष्ट्र से हैं और ओपन कैटेगरी में आते हैं, किसी रिजर्वेशन में नहीं आते, तो आपको आठ सौ रुपये देने हैं। साथ में महाराष्ट्र के अलावा किसी स्टेट से हैं तो उसमें आपका कैटेगरी मैटर नहीं करता, आपको एट हंड्रेड रुपीज़ देने हैं। बाकी सारी कंडीशन वाले कैंडिडेट को सिक्स हंड्रेड रुपीज़ देने होंगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको रजिस्ट्रेशन से पहले दिमाग में रखने हैं। क्या वही सारे पॉइंट होते हैं कि आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए, eligibility आपका फुलफिल होना चाहिए, वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, आपके फॉर्मेट चेंज कर लेने चाहिए आपको, जैसे कि जो आपके जो डिटेल्स मांगे हैं, जैसे कि आपके डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं तो उसमें आप अपने पहले उसके फॉर्मेट को चेंज कर लें, साइज़ को चेंज कर लें, सारा कुछ तैयार करने के बाद आप जो है अप्लाई करें। पेमेंट मैंने आपको बताया जैसे कि debit card, credit card, net banking, UPI जैसे जो आपको इंटरनेट बैंकिंग, इन सब से आप जो है पेमेंट कर सकते हैं।
बाकी आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर में जो है कुछ चेंजेस करने होते हैं, जैसे कि आपको पहले उसका फॉर्मेट चेंज करना होता है, फिर उसके साइज़ को कम करना होता है, वो सब जो है आप देख सकते हैं वीडियो, उससे आपको समझ आ जाएगा कि आपको कैसे जो है इन सब चीज़ों को मैनेज करना है। सेंटर्स आपके मैंने बताया कि भाई ये इंडिया के अंदर एक नहीं एक से ज़्यादा स्टेट्स में जो है ये एग्ज़ाम होगा, कम से कम फाइव से ज़्यादा स्टेट्स में तो ये एग्ज़ाम होगा ही होगा। हालांकि मैंने आपको इस एग्ज़ाम का syllabus और स्कीम बता दिया है, जो यहाँ दोबारा बताया हुआ है, आप एक बार जाके फिर से जो है ये चीज़ें देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ बात हो रही है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए। अब देखिए यहाँ पे जिन पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के अंदर भी सब टाइप आ रहे हैं, सब कैटेगरी है, उसके अंदर आप देख सकते हैं कि किसको जो है स्क्राइब अलाउड किया जाएगा, किसको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा और किसको जो है नहीं दिया जाएगा। इस तरीके से आप इस टेबल को देख के समझ सकते हैं। अब देखिए ऑनलाइन एग्ज़ाम जो आपका सीबीटी होगा उसमें आपको इस तरीके से विंडो पे जो है ऑप्शंस के साथ जो है ये कलर के जो है जो है ऑप्शंस आपको देखेंगे। ये आपको क्या होगा, जब आपका सीबीटी एग्ज़ाम हो रहा होगा तो आपको क्वेश्चंस के साथ जो है ये मार्क जो है दिखने वाले हैं। इसको आप समझ सकते हैं। अगर ये वाला मार्क दिख रहा है रेड वाला, इसका मतलब ये है आपने उस क्वेश्चन का आंसर नहीं किया है। ये वाला मतलब आपने उस क्वेश्चन का आंसर कर दिया है। ये वाला मतलब इसका मतलब है कि आपने आंसर नहीं किया है और आप जो है उसको दोबारा देखना चाह रहे हैं। बहुत से क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनको आप दोबारा देखना चाहते हैं कि भाई मैंने इसका, आप उसका आंसर भी नहीं कर रहे हैं किसी क्वेश्चन का और आप उसको दोबारा आके देखना चाहें तो उस पर ये वाला मार्क आएगा। और सारा डिटेल अगर आपको अच्छे से चाहिए कि भाई सीबीटी एग्ज़ाम कैसे होता है तो उसके लिए आप वीडियो देख सकते हैं, उसमें एक एक चीज़ मैंने अच्छे से बताई हुई है। ये स्क्राइब के लिए डिक्लेरेशन फॉर्म होता है, मतलब कि आपको अगर जैसे आपकी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है और आपको जो है आपने अपने आप को टेबल में देख लिया उस टेबल में कि आप पीडब्ल्यूडी में वो कैटेगरी में आ रहे हैं जिसमें आपको स्क्राइब अलाउड है, तो इसमें आप क्या करेंगे, इसमें आपको एक फॉर्म डिक्लेरेशन फॉर्म सबमिट करना पड़ता है, ये वाला, जो कि एलिजिबल कैंडिडेट को सबमिट करना पड़ेगा। ये बात याद रखिएगा, स्क्राइब सिर्फ आपके आपके कहने पर चॉइसेस को चुन के जो है करेगा। समझिए, मतलब अगर कोई क्वेश्चन है और उसके ऑप्शंस है तो उसमें जो है आप इंस्ट्रक्ट करेंगे, स्क्राइब जो है उन चीज़ों को करेगा फुलफिल, बट आंसर आपके ही होंगे, वो स्क्राइब नहीं करने वाला। आप समझ रहे होंगे इस बात को शायद।
इस तरीके से आपका जो है पूरा ये एग्ज़ाम रहने वाला है इस बार। देखिए फॉर्म फिल में सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है जो आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से होता है। उसके बाद उसको वेरीफाई कराने के बाद आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलता है और एक अपना खुद का क्रिएटेड पासवर्ड आप क्रिएट करते हैं, उससे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। फिर आप अपना एक एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करते हैं, सारा डिटेल्स डालते हैं। वो फिल करने के बाद फीस पेमेंट थर्ड स्टेप होता है। नेक्स्ट उसके बाद जो है आप अपने एप्लीकेशन का प्रिंट आउट लेते हैं। इस तरीके से जो है एप्लीकेशन प्रोसेस रहता है। हालांकि मैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस फुल आपको बताने वाला हूँ, साथ में आपको फॉर्म फिल करके भी बताने वाला हूँ, जो कि मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, जिससे कि आप उसी वीडियो को उस जिससे कि आप उस वीडियो में उस चीज़ पर ही वो फोकस्ड रहेगा वो वीडियो। अब देखिए यहाँ पे कुछ डिटेल क्या है। महाराष्ट्र के कैंडिडेट को ये बात जानना जरूरी है, पूरे महाराष्ट्र के अंदर पांच सेंटर होंगे सिर्फ। Do you come non creamy layer group? देखिए जो नॉन क्रीमी लेयर ग्रुप, जैसे कि आप जानते हैं ओबीसी के अंदर भी होता है नॉन क्रीमी लेयर का ऑप्शन। नॉन क्रीमी लेयर मतलब होता है कि अगर कोई कैंडिडेट महाराष्ट्र स्टेट से है और वो ऐसी कैटेगरी में आता है जिसके फैमिली इनकम जो है टोटली पूरे साल के अंदर भी आठ लाख नहीं हो पाती, उससे कम है, तो ऐसे कैंडिडेट को जो है नॉन क्रीमी लेयर कैटेगरी में वो आता है और उसको जो है कुछ फ़ायदा एप्लीकेशन फ़ीस में मिलता है, लेकिन वो महाराष्ट्र का होना चाहिए। इस बात को हर कैंडिडेट को अपने माइंड में सेट करना है कि वो महाराष्ट्र का होना चाहिए और साथ में नॉन क्रीमी लेयर है अगर, तो उसको जो है एप्लीकेशन फ़ीस में सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे करने होंगे। हालांकि आगे भी अगर और जो आपके कॉलेज एडमिशन के बाद जो स्कॉलरशिप से रिलेटेड जो भी होता है उसमें भी आपको इसमें जो है फ़ायदा मिलता है। देखिए महाराष्ट्र के अंदर पांच सेंटर होने वाले हैं जो आपके नासिक, मुंबई, कोल्हापुर, पुणे और सोलापुर, इन पांच कैंडिडेट पांच सेंटर में आपका महाराष्ट्र के अंदर सेंटर पड़ने वाला है। बाकी आपके आउटसाइड महाराष्ट्र सेंटर होंगे। यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन है आपके लिए कि आप अपने सारे डिटेल को पेमेंट से पहले लास्ट टाइम चेक कर सकते हैं, उसमें कुछ अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद पेमेंट हो जाने के बाद जो है आप अपने फॉर्म में कोई चेंज नहीं कर पाते हैं। उसके बाद तो सीधा आपका फॉर्म सबमिट होता है और जो है आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट जो है वो मिल जाता है। तो ये सारा डिटेल था इस एग्ज़ाम से रिलेटेड। यही है वही बात है जो ऊपर आपको बताई थी मैंने कि साइंस स्ट्रीम का कोई है student, drop down science student का कोई स्टूडेंट, साइंस स्ट्रीम का कोई स्टूडेंट है तो उसको ये चीज़ें फुलफिल करनी होगी कि उसके पास एक सब्जेक्ट जो है मैथमेटिक्स होना चाहिए था और एक जो है आपका इनमें से कोई भी होना चाहिए था। वही सारा डिटेल इन्होंने बताया सब्जेक्ट को सब्जेक्ट को लेकर। अब देखिए मैं आपको फिर से दोबारा बता दूं कि भाई आप इस एग्ज़ाम को देने से पहले एक बार याद रख लीजिए, महाराष्ट्र के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के लिए होने वाला है। उसके अंदर ये वाले कॉलेजेस हैं, जैसे मैंने आपको बताया ये बी ए बी एड और बी एस सी बी एड दो कोर्सेज हैं, इनके एडमिशन के लिए महाराष्ट्र के अंदर एडमिशन होने वाला है इस एग्ज़ाम के होने के बाद। तो उसमें आप इन कॉलेजेस के अंदर जो है एडमिशन ले पाएंगे। देखिए इन कॉलेजेस में आपको बता दूं कि फिफ्टी फिफ्टी सीट्स हैं और एक के एक एक कॉलेज ऐसा है जिसके अंदर जो है यूनिवर्सिटी ऐसी है जिसके अंदर एट्टी सीट्स हैं और एक के अंदर हंड्रेड सीट्स हैं। तो मैं आपको बताऊं अब आप इस एग्ज़ाम को देने के बाद किन किन कॉलेजेस में एडमिशन लेने वाले हैं। तो बता दूं आपको, ये एक Ashoka educational education foundation, Ashoka college of education Nashik, ये सावित्रीबाई फूले पुणे यूनिवर्सिटी की बात हो रही है, यूनिवर्सिटी टू विच एफिलिएटेड। ये सारे जो हैं जिनमें फिफ्टी सीट्स हैं, ये सावित्रीबाई फूले पुणे यूनिवर्सिटी से जो है एफिलिएटेड हैं और शिवाजी शिवाजी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड दो कॉलेजेस हैं यहाँ पे। यानी कि total number of nine colleges ऐसे हैं जिनके अंदर आप इस एग्ज़ाम के बाद एडमिशन लेने वाले हैं। जैसा कि आपको दिख रहा है बी ए बी एड किसी के अंदर बी एस सी बी एड, किसी के अंदर बी एस सी बी एड, इस तरीके से जो है एडमिशन है। मतलब किसी कॉलेज के अंदर बी एस सी बी एड है, किसी के अंदर बी एस सी बी एड है और किसी के अंदर बी ए बी एड है। मतलब हर कॉलेज के अंदर जो है या तो एक कोर्स है या फिर दूसरा कोर्स है, इस तरीके से है। तो कॉलेज के नाम मैं आपको बता देता हूँ, एक नासिक में है अशोका एजुकेशन वाला, एजुकेशन फाउंडेशन अशोका, और एक आपका Rajgarh Dhyanpeeth department of education and extension Savitribai Phule Pune university, इस तरह महावीर महाविद्यालय कोल्हापुर। इस तरीके से जो आपके ये नाइन कॉलेजेस हैं जो आपको इस एग्ज़ाम के बाद एडमिशन देंगे। तो ये था पूरा इस कोर्स को लेके डिटेल्ड Information Brochure. इस बार इन कोर्स में महाराष्ट्र कॉलेजेस में एडमिशन लेने का प्रोसेस। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।